Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं, बहुत सारे किसान बंधु हैं जिनके जिनका आधार कार्ड में और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में नेम डिफरेंट है या फिर उनका आधार not verified show कर रहा है। तो दोस्तों घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं इस वीडियो में उसका सॉल्यूशन, फुल सॉल्यूशन लेकर आया हूं। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आइए हम बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में pmkisan की वेबसाइट पे अगर आप स्टेटस वगैरह चेक करते होंगे आधार नंबर डाल के, तो दोस्तों आपको वहाँ पे आधार not verified दिखा रहा होगा। बहुत सारे किसान बंधु हैं जिनके दोस्तों एक दो किस्त आया भी है और उसके बाद उनका पैसा आना रुक गया है। तो दोस्तों ऐसे भी किसान बंधु हैं जिनके अभी तक कोई पेमेंट आया ही नहीं है, लेकिन उनका आधार pmkisan के वेबसाइट पे रजिस्टर्ड हो गया है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जब भी वे स्टेटस वगैरह चेक कराते होंगे तो वहाँ पे आधार not verified लिखता होगा। तो दोस्तों घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो आइए हम इसके सॉल्यूशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको pmkisan के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा और वहाँ पे दोस्तों आपको देख एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, एडिट बेनिफिशियरी फेलियर आधार। तो दोस्तों वहाँ से आप एडिट करके आप करना क्या होगा, सबसे पहले आपको आधार अपना निकलवाना होगा, अपडेटेड आधार, यानी जो अभी नेट पे अपडेटेड आधार है आपका वो डाउनलोड करके निकलवाना होगा। यदि आपके पास आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है तो डायरेक्ट आप Aadhaar U I D I dot G O V dot in से पे जाकर अपना आधार को डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर अगर आपके पास आधार में मोबाइल नंबर जुड़ा नहीं है दोस्तों, तो आपको करना क्या होगा, किसी भी सी एस सी सेंटर या फिर वसुधा केंद्र पे जाके आप वहाँ से अपना आधार निकलवा सकते हैं। तो दोस्तों आधार अपडेटेड निकलवाने के बाद आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आधार को मिलान कर लेना है कि आधार में पुराने वाले आधार में और नए वाले आधार में क्या डिफरेंट है। तो दोस्तों डिफरेंट देखने के बाद दोस्तों आपको जिस ऑप्शन को मैंने बताया बेनिफिशियरी एडिट वाले पे, उस पे जाके टैप करना होगा। टैप करने के बाद दोस्तों आपको अपना आधार नंबर वगैरह डाल के ओटीपी मंगा के जो करेक्ट नेम होगा अभी उसको डाल के सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद दोस्तों होगा क्या कि जो भी फेल्योर लिस्ट है pmkisan का, उसमें से आपका नाम हट जाएगा और ऑटोमेटिक कुछ दिनों के बाद आपका नाम वहाँ पे जब भी आप स्टेटस वगैरह चेक करेंगे तो वहाँ पे आपका आधार verified शो करने लगेगा। शो करने के बाद होगा क्या दोस्तों, जैसे भी हाँ, नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट जब भी जारी होगा और जब भी पैसा छूटेगा तो दोस्तों आपका पैसा आना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आप खुद से नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों आपको करना क्या होगा, किसी भी सीएससी सेंटर या फिर साइबर कैफ़े से जाकर आप अपना एडिट करवा सकते हैं और आप आधार not verified को verified करा सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ऐसे ही अपडेट्स और जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं एक नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद दोस्तों।